इस वक्त अभी मैं मेन फेडरल बी एरिया गुलबर्ग वाले आ, लाइन में हूँ। मेरे आगे जो ये आप ट्रॉलर देख रहे हैं, आ, ये बिल्कुल karachi से बाहर जा रहा होगा, अमूमन पंजाब साइड पे या सिंध साइड पे। आप इसका आ, मैं अगर आपको करीब से दिखाऊं तो ये आप देखें, इस ट्रॉलर में एक लाइट भी मौजूद नहीं है, जो कि अमूमन हाईवे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर इस ट्रॉलर वाले को पीछे वाले को इशारा देना हो, बताना हो कि उसको सीधे हाथ में मुड़ना है या उल्टे हाथ में मुड़ना है, या वो ब्रेक ले रहा है, तो किस तरीके से पता चलेगा। देखें, ये आगे जो ट्रक वाले भाई साहब जा रहे हैं ये भी इसी तरीके से है। अब traffic police को, highway police को यही चाहिए कि इनका बड़े से बड़ा चालान होना चाहिए ताकि ये आइंदा इस तरीके की हरकत ना करें। देखें, एक भी ना पार्किंग लाइट इसमें है, ना कोई आ, इसमें रिफ्लेक्टर है, ना कोई इंडिकेटर है, कुछ भी ऐसी चीज़ इसमें मौजूद नहीं है जो कि हाईवे के रूल के ख़िलाफ़ वर्जी है बिल्कुल। ये इस ट्रक की आप हालत देख सकते हैं कि माशाल्लाह कितनी बेहतरीन किस्म की इसने ट्रक वाले ने इसकी हालत रखी हुई है कि एक ब्रेक लाइट नहीं है, एक पार्किंग लाइट नहीं है, कोई रिफ्लेक्टर नहीं है, और ये चले पे चले जा रहे हैं सामान लेकर। सामान लोड हुआ हुआ है ट्रक के ऊपर और इस ट्रक में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि इंडिकेट कर सके हाईवे के हिसाब से। आ, ये मेन Sohrab Goth का ब्रिज सामने आपको नज़र आएगा कि मैं Sohrab Goth के ब्रिज के पास ही हूँ और यहाँ से एम नाइन जो हैदराबाद motorway है वो स्टार्ट हो जाता है यहाँ से। अब अगर हम ट्रैफिक की बात करें और रूल्स रेगुलेशन की बात करें तो आ, ये सरासर रूल के ख़िलाफ़ है। जो traffic police है, जो highway police है, उसको आ, ऐसे trucks को और ऐसे जो है व्हीकल, बड़ी बड़ी long vehicle होती हैं जो आ, karachi से हैदराबाद, लाहौर, सखर वगैरह जा रही होती हैं, तो वहाँ उनके लिए बहुत ज़्यादा ये देखना चाहिए कि इस तरीके की जो ये long vehicle है इसका प्रॉपर मेंटेन होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से इसकी मेंटेनेंस होनी चाहिए। आ, जैसे ही ये ट्रक जिस तरीके का ट्रक जा रहा है, अब ये बराबर में ये पेप्सी वाला भी ट्रक है, इसकी भी बाकायदा लाइट्स वगैरह है, मगर इस ट्रक में एक लाइट आपको नज़र नहीं आ रही। आ, इसने ब्रेक काफ़ी दफ़ा ब्रेक लगाए हैं, अभी तक कोई ब्रेक पे इसकी लाइट नहीं जली है, कोई इंडिकेटर नहीं है। तो आप ये देख लें कि इस ये कैसा कानून है। मतलब अगर कानून के हिसाब से भी देखा जाए, आ, ये कि, किस तरीके का ड्राइवर है जिसको लाइसेंस मिल गया है।
अब ये आ, किसी भी कंपनी का जो भी मतलब कंपनी वाला है जो आ, मतलब समझ लें जो इस सामान को भेज रहा है आउट ऑफ सिटी, तो उसको भी ज़रूर ये चाहिए था कि वो प्रॉपर तरीके से इसकी जांच पड़ताल करता, इसको देखता कि मैं जिस ट्रक पे माल लोड करवा रहा हूँ वो ट्रक बिल्कुल आ, सही पोजीशन में है, कंडीशन में है या नहीं है। आ, ये देखें, इस तरीके के हादसा जब रोनुमा होते हैं तो आ, बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। अब ब्रेकिंग हो रही है मगर देखें यहाँ पे कोई ब्रेक लाइट नहीं है, इसके पास इंडिकेटर नहीं है। तो ये तमाम चीज़ें होनी चाहिए, लोगों को इस चीज़ का शऊर होना चाहिए, इस चीज़ का मालूम होना चाहिए कि वो अगर लॉन्ग रूट पे जा रहे हैं तो उसके लिए क्या क्या चीज़ें कंपलसरी हैं, क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए जो आ, कि आपको ख़तरे से बचा सके, नुकसान से बचा सके। अब ये कि माली नुकसान तो होता है, ये वो ट्रक वाला तो आगे गुजर गया है, मगर अगर आगे बिलफर्ज अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता कोई ऐसा हादसा रोनुमा होता है तो माली नुकसान के साथ जानी नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता है इस चीज़ में, क्योंकि हाईवे इतना ख़तरनाक है। ख़ास तौर पे अगर यहाँ से आप लाहौर तक का सफ़र बाय रोड करेंगे और आपको आइडिया होगा इस चीज़ का कि हाईवे पे सारे के सारे रूल्स चलते हैं, इंडिकेटर को देखना और ब्रेक, आपके ब्रेक लाइट सही होनी चाहिए। इसके अलावा आपको डीपर का इस्तेमाल का पता होना चाहिए, साइड मिरर्स आपको मालूम होने चाहिए कि किस तरीके के साइड मिरर कब कब आपने इस्तेमाल करने हैं, मिरर को किस आ, उसमें देखना है। और इसके अलावा अगर बात करें हम ओवरटेकिंग वगैरह की तो किस तरीके से करना है। जिस तरीके का मैंने आपको ट्रक दिखाया था, अगर उस ट्रक की बात मैं दोबारा से करूं तो वो ये कि अगर वो ओवरटेक करता है किसी को, किसी भी बस वाले को, ट्रक वाले को या किसी भी गाड़ी वाले को, तो वो किस तरीके से ओवरटेक करेगा जबकि उसके पास तो कुछ भी मौजूद नहीं है, ना उसके पास ब्रेक लाइट है, ना उसके पास कोई पार्किंग लाइट है, ना कोई उसके पास इंडिकेटर है। तो ये तमाम चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं हाईवे पे बड़ी गाड़ियों को चलाने के लिए। इस तरीके की मज़ीद अपडेट्स के लिए karachi waalay के साथ रहिएगा, अपना ख्याल रखें।